Hello friends, welcome to SSC coaching centre. दोस्तों आज के वीडियो में देखेंगे Reasoning के कुछ इंपॉर्टेंट प्रश्न। ये सभी इंपॉर्टेंट प्रश्न इसलिए हैं क्योंकि GROUP - D एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न है, यदि तेरह स्टार पैंतालीस बराबर उनतीस, चौबीस स्टार अट्ठावन बराबर इकतालीस तथा चौहत्तर स्टार बत्तीस बराबर तिरपन हो तो सतानवे स्टार सैंतालीस का मान क्या होगा। देखिए, आप खुद जानते हैं कि इस तरीके के प्रश्न कितना परीक्षा में रिपीट होते हैं बार बार, तो आपको ये समझाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि आप तैयारी कर रहे हैं, आपको खुद मालूम है कौन सा प्रश्न कितना इंपॉर्टेंट है। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर आपको दिया गया है कि तेरह, ठीक है, और पैंतालीस का कुछ भी ऐसा कीजिए जिससे कि उनतीस बन जाए। तेरह पैंतालीस का कुछ भी ऐसा कीजिए कि उनतीस बन जाए, प्लस कीजिए, माइनस कीजिए, घटाइए चाहे जोड़िए। अब देखिए अगर मैं इन दोनों को जोड़ूंगा तो तेरह और पैंतालीस को जोड़ने से उनतीस मिलेगा क्या? बिल्कुल भी नहीं मिलेगा। लेकिन अगर मैं इनको जोड़ूंगा तो तीन और पाँच आठ, एक और चार पाँच अट्ठावन हो जाएगा जोड़ने पर, उनतीस नहीं होगा, अट्ठावन हो जाएगा। अगर इस अट्ठावन में दो से डिवाइड करें तो उनतीस बार ही जाता है। आई बात समझ में? तो हुआ क्या, दोनों को जोड़ के दो से डिवाइड कर दिया, ये संख्या मिल गई। अब यहां पर भी वही करेंगे, आपको क्या दे रखा है, चौबीस और अट्ठावन से क्या बनाना है, इकतालीस। तो क्या करेंगे, जोड़ दीजिए भाई, दोनों को जोड़ के दो से डिवाइड कर दो। चौबीस और अट्ठावन कितना होता है, चार और आठ बारह का दो, कैरी का वन, दो और पाँच सात, कैरी का वन आठ, बयासी हुआ जोड़ने पर दो से डिवाइड करेंगे तो कितनी बार जाएगा, इकतालीस बार, इकतालीस ही दे रखा, मिल गया। वही यहाँ पर करिए, चौहत्तर और बत्तीस को तिरपन बनाइए, यहाँ भी जोड़ के दो से डिवाइड किया, यहाँ भी जोड़ के दो से डिवाइड किया, यहाँ भी जोड़ के दो से डिवाइड कर दो। तो जोड़िए, चार और दो छः, सात और तीन दस, दो से डिवाइड करेंगे एक सौ छः में दो से डिवाइड करेंगे तिरपन बार जाएगा सीधा सीधा। पूछ रहा है सतानवे और सैंतालीस का, सतानवे और सैंतालीस का पूछ रहा है क्या आएगा, वही करना है, दोनों को जोड़ के दो से डिवाइड, तो जोड़िए सात और सात चौदह का चार, कैरी का वन, नौ चार तेरह, कैरी का वन चौदह, दो से डिवाइड कर दो, दो से डिवाइड करेंगे दो सत्ते चौदह, दो दुने का चार, कितनी बार गया, बहत्तर बार गया। ये आपके प्रश्न का आंसर आ गया। बहत्तर कहाँ दे रखा है, बी ऑप्शन में। मैं उम्मीद करूंगा सभी को प्रश्न अच्छे से समझ में आ गया, किसी को भी प्रश्न में कोई समस्या नहीं होगी। अब देखेंगे दोस्तों अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, बयासी का रिलेशन छत्तीस से है तो इक्यानवे का रिलेशन किससे होगा। मैं कहूंगा कि ये प्रश्न बहुत ही ज़्यादा ईजी है, बहुत ईजी है। कैसे, सीधा सीधा देखिए, आठ और दो का अंतर कीजिए, आठ में से दो को घटाएंगे छः आता है और छः का स्क्वायर कर देंगे तो छत्तीस मिल जाएगा ये।
उसी तरीके से नौ में से एक को घटाइए, नौ में से एक को घटाएंगे आठ आता है और आठ का स्क्वायर करेंगे तो चौंसठ, चौंसठ आपको सीधा सीधा दे रखा है डी ऑप्शन में। तो मैंने पहले ही कहा था कि ये प्रश्न तो बहुत ईजी है, इसको कोई भी समस्या नहीं होगी इस प्रश्न में। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, दिए गए विकल्पों में से विषम को चुनिए। आपको क्या करना है, जो विकल्प दिए गए हैं उनमें से एक विषम चुनना है। अब इसमें भी मैं कहूँगा कि ये प्रश्न भी इजी लगेगा आपको, जो नए बच्चे हैं उनको कठिन लगेगा, जो लोग तैयारी कर रहे हैं उनके लिए इजी है। कैसे, आप देखेंगे सीधा सीधा 121 11 का स्क्वायर होता है, और जबकि 133 किसी भी संख्या का स्क्वायर नहीं है, एक सौ तिरपन भी किसी संख्या का स्क्वायर नहीं है, एक सौ सतहत्तर भी किसी संख्या का स्क्वायर नहीं होता। तो इन चारों में से विषम कौन हुआ, 121 ही तो हुआ। ये आपका आंसर आ गया। भाई ये तीन संख्या तो किसी भी किसी भी रूप से आपको नहीं दी गई स्क्वायर के रूप में, एक ही संख्या ऐसी है जो स्क्वायर है, तो ये सबसे विषम हो जाएगी, अलग हो जाएगी। तो ये आपके प्रश्न का आंसर हो गया। क्लियर हुई बात, सबकी समझ में आ गया। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, यदि गुना का अर्थ प्लस है, प्लस का अर्थ भाग है, माइनस का अर्थ गुना है और भाग का अर्थ माइनस है, तो इस समीकरण को सॉल्व कीजिए। सबसे पहले तो मैं यहाँ समीकरण लिख लेता हूँ, सिक्स गुने four minus five plus two divided by one question mark. ठीक है, अब देखिए छः, गुना का अर्थ कितना है दोस्तों, गुना का अर्थ प्लस है, तो जहां गुना का साइन होगा वहां प्लस लेंगे फोर। अब यहां पर माइनस है तो माइनस का अर्थ कितना है, गुना, तो जहां माइनस है वहां गुना लेंगे। प्लस, प्लस का अर्थ डिवाइड है, तो जहां प्लस है वहां डिवाइड ले लेंगे। और डिवाइड का अर्थ कितना है, देखिए डिवाइड का अर्थ माइनस है, तो जहां डिवाइड है वहां माइनस ले लेंगे। सॉल्व कर लीजिए, बस आंसर आ गया। देखिए सिक्स प्लस फोर गुने फाइव, फाइव में डिवाइड देना है दो से, माइनस का वन क्वेश्चन मार्क। यही तो प्रश्न है। दो से चार कटेगा दो बार में, दो का मल्टीप्लाई पाँच से करेंगे दस, पूरे सॉल्यूशन का मान कितना आया दस, तो इधर छः है प्लस इसका मान पूरे का दस और माइनस का इधर एक। ठीक है, सॉल्व कर लीजिए, छः और दस सोलह, सोलह में से एक घटा देंगे पंद्रह, आपका आंसर आया पंद्रह। पंद्रह कहाँ दे रखा है दोस्तों, आप कहेंगे सर पंद्रह तो डी ऑप्शन में है, बिल्कुल सही हो गया आपके प्रश्न का आंसर। तो समीकरण को सॉल्व करने में कोई समस्या नहीं रही। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, दिए गए विकल्पों में से लुप्त संख्या ज्ञात कीजिए। चार विकल्प हैं, इनमें से कोई एक क्वेश्चन मार्क की जगह पे आएगा, लेकिन कौन सा आएगा वही फाइंड करना है। देखिए हमारे पास छः है, छः के बाद उन्नीस है, उन्नीस के बाद में अट्ठावन, अट्ठावन के बाद में यहाँ क्या आएगा ये बता दीजिए। तो सबसे पहले तो हम ये देखेंगे कि छः से उन्नीस हमारा कैसे आया। तो अगर हम कहें कि छः से उन्नीस के पास हम कैसे पहुँच सकें, अगर मैं छः का मल्टीप्लाई तीन से करूँ तो अठारह और अठारह में एक जोड़ दूँ तो उन्नीस, तो छः का मल्टीप्लाई तीन से क्या अठारह, अठारह में एक जोड़ा उन्नीस, तो क्या हुआ मल्टीप्लाई थ्री प्लस वन।
उन्नीस पर आ गए। अब उन्नीस से अट्ठावन के लिए क्या करना पड़ेगा भाई, जो यहाँ किया है वही यहाँ पर कीजिए, मल्टीप्लाई थ्री प्लस वन यहाँ भी करेंगे तो उन्नीस का मल्टीप्लाई मैं तीन से करूँ तो उन्नीस त्रिक का सत्तावन होता है, सत्तावन में एक जोड़ देंगे अट्ठावन, बिल्कुल सही। तो जो रूल यहाँ लगा है वही यहाँ पर, वही यहाँ पर लगेगा आपका, मल्टीप्लाई थ्री प्लस वन। अट्ठावन का मल्टीप्लाई तीन से करेंगे पहले तो कितना हो जाएगा, तीन अट्ठे चौबीस का चार, कैरी का दो, तीन पंजे पंद्रह, कैरी का दो कितना सत्रह, मल्टीप्लाई थ्री हो गया। अब इसमें प्लस वन कीजिए तो एक सौ चौहत्तर में एक जोड़ देंगे कितना आ जाएगा एक सौ पचहत्तर। तो क्वेश्चन मार्क की जगह क्या आएगा आपका एक सौ पचहत्तर आएगा और एक सौ पचहत्तर दे रखा है आपको सी ऑप्शन में, ये आपके प्रश्न का बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। उम्मीद करूंगा कि सभी को प्रश्न अच्छे से आ गया है, किसी को कोई समस्या नहीं। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, प्रश्न में आप देखेंगे आपको सर्कल मिलेगा, ठीक है, सर्कल। जब इस तरीके का सर्कल होता है तो हम क्या करते हैं, सबसे पहला तरीका होता है कि आमने सामने रिलेशन बनाना। जैसे नौ के सामने इक्यासी है, सात के सामने उनचास है और ये संख्या आमने सामने है। आमने सामने रिलेशन बना के देखते हैं सबसे पहला तरीका। अब सात के सामने उनचास है तो सीधा सीधा अगर आप सात का स्क्वायर करें तो उनचास होता है। नौ के सामने इक्यासी है, सीधा सीधा नौ का स्क्वायर करें तो इक्यासी होता है। उसी तरीके से क्वेश्चन मार्क के सामने पच्चीस है तो पच्चीस किस संख्या का स्क्वायर होता है आप जानते हैं, पाँच का स्क्वायर होता है, तो पाँच का स्क्वायर कितना होता है पच्चीस। तो यहाँ पर किस क्वेश्चन मार्क की जगह क्या आएगा पाँच, पाँच के सामने पच्चीस है, पाँच का स्क्वायर पच्चीस होता है। तो यहाँ क्वेश्चन मार्क की जगह क्या आएगा पाँच आ जाएगा और पाँच कहाँ दे रखा है पहले ही ऑप्शन में दिया गया है। क्लियर हुई दोस्तों बात, सभी को प्रश्न अच्छे से आ गया, किसी को प्रश्न में कोई समस्या नहीं होगी। अब देखेंगे हम अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, ये प्रश्न आपका सी जी पी एस सी दो हज़ार सोलह में पूछा गया था, ठीक है। और मैंने आपको बताया अभी अभी कि इस तरीके का कोई भी सर्कल वाला प्रश्न हो तो सबसे पहला तरीका रहता है कि आमने सामने रिलेशन बनाना, आमने सामने, ठीक है। जैसे चार के सामने ग्यारह है, सात के सामने सत्रह, नौ के सामने इक्कीस, इस तरीके से सबसे पहला तरीका होता है कि रिलेशन आमने सामने बनाइए, ठीक है। अब देखिए नौ के सामने आपका इक्कीस है तो नौ से हम इक्कीस के पास कैसे पहुंच सकते हैं। अगर मैं नौ का मल्टीप्लाई दो से करूं तो कितना होता है अठारह, और इक्कीस के लिए मुझे कितना जोड़ना पड़ेगा, इसमें तीन जोड़ना पड़ेगा तभी तो इक्कीस होगा। मल्टीप्लाई दो और जोड़ा उसमें तीन, इक्कीस मिला, नौ के सामने इक्कीस मिल गया। अब देखिए सात के सामने सत्रह है तो सात का मल्टीप्लाई भी दो से करेंगे कितना होता है चौदह, और यहाँ तीन जोड़ा तो यहाँ भी तीन जोड़ेंगे सत्रह हो जाएगा, और सात के सामने सत्रह दिया गया, बिल्कुल सही। चार के सामने ग्यारह है तो चार का मल्टीप्लाई भी दो से करेंगे, जब यहाँ दो से किया यहाँ दो से किया तो यहाँ भी दो से करेंगे कितना आठ हो जाएगा, और यहाँ तीन जोड़ा यहाँ तीन जोड़ा तो यहाँ भी तीन जोड़ेंगे, आठ में तीन जोड़ेंगे ग्यारह, तो चार का रिलेशन ग्यारह से हुआ। चार का भी हो गया, सात का भी हो गया, नौ का भी हो गया, छः का बचा, तो छः का मल्टीप्लाई भी दो से करेंगे बारह, सभी में तीन जोड़ रहे हैं यहाँ भी तीन जोड़ेंगे, बारह में तीन जोड़ेंगे पंद्रह। पंद्रह किस ऑप्शन में है, सी ऑप्शन में। तो क्वेश्चन मार्क की जगह कौन सी संख्या आएगी आपकी, पंद्रह आ जाएगी।
बहुत इजी प्रश्न लगा होगा, अब ये प्रश्न आपको कोई कठिन नहीं होगा। और इस तरीके के प्रश्न भर भर के एग्जाम में आते हैं, आपको बहुत अच्छे से मालूम है, भर भर के पूरा का पूरा पेपर भर के आता है इस तरीके के प्रश्नों का। तो Reasoning को हल्के में बिल्कुल भी मत लीजिएगा, ठीक है। अब देखेंगे दोस्तों अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, एक सर्कल है और सर्कल के अंदर एक और सर्कल है, दो सर्कल हैं, ठीक है। अब देखिए क्वेश्चन मार्क मिलेगा यहां पर। सबसे पहले आपको यही बता देता हूं मैं कि जिस तरीके से यहां पर 31 आया, जिस तरीके से यहां पर 81 आया, जिस तरीके से यहां 72 आया, उसी तरीके से आपको यह संख्या मिलेगी, ठीक है। ये प्रश्न मैं नहीं कराने वाला, ये प्रश्न मैंने आपको होमवर्क के लिए रखा है ताकि इस तरीके के प्रश्न की प्रैक्टिस आप बहुत अच्छे से कर पाएँ। तो इन चार में से कौन सा ऑप्शन है ए बी सी डी, आप मुझे कमेंट करके बताइएगा इसका जो सही आंसर है वो क्या आएगा। ठीक है दोस्तों, वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए दोस्तों, आप शेयर करेंगे, बच्चों की मदद करेंगे और उनको अगर इसी चीज़ को सीखने की ज़रूरत थी तो आपके द्वारा वो इस चीज़ को सीख पाएंगे, ठीक है। इसलिए शेयर ज़रूर करिया करें, ठीक है दोस्तों। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।